एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में, चूंकि इस स्टॉक में कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आते हुए दिखी है, उसके क्या इम्पेक्ट होंगे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, और बाकी क्या न्यूज़ रही है उसको इन डेप्थ एनालिसिस करें। इससे पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर कर दिया है, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपके अपडेट्स आप मिस ना कर सकें। और प्रीमियम टेलीग्राम हमने बिल्कुल फ्री कर रखा है, तो उसको चाहें तो ज्वाइन करेंगे, उसकी एक्यूरेसी देखेंगे, मोर देन 90-95% तक की एक्यूरेसी दिखेगी। इस समय देखेंगे तो हाईली अंडर परफॉर्म वेदांता रहा है, जबकि मेटल सेक्टर काफ़ी आउट परफॉर्मिंग रहा है और एक नैरो रेंज कंसोलिडेशन ही रहा है। तो इस समय देखेंगे तो न्यूज़ क्या ट्रेंड होते हुए दिखी है। पहले तो इसकी जो सब्सिडरी है हिंदुस्तान जिंक, उसने डिविडेंड के पे आउट के लिए एट जुलाई को बोर्ड मीटिंग रखा है, जो कि एक बड़ी डेट होगी। और वेदांता और वेदांता की सब्सिडरीज, वेदांता और इसके सब्सिडरी जो है वो डिविडेंड के राजा के नाम से भी जाना जाता है। और अनदर एक बड़ी न्यूज इस समय ये दिखी है, वो यहाँ देखेंगे कि Vedanta to acquire Vedanta Foxconn semiconductor unit, जहाँ हमने देखे थे कि रीसबमिट वेदांता के द्वारा वो फॉर्म करा करा, करा गया था, जहाँ कुछ कमी दिख रही थी, और ये अगेन एक बड़ी खबर रही है। और सेमी कंडक्टर के यूनिट को लेकर के काफ़ी ऑप्टिमिज्म जो निवेशक हैं उनके बीच में दिख रहा है। तो इस समय देखेंगे तो काफ़ी फेवरेबल रहा है, निवेशक के सपोर्ट में ही रहा है, वेदांता के सपोर्ट में रहा है। और एक्सपेक्टेशन है कि इस रिजल्ट के बाद भी एक बड़े आपको जो है डिविडेंड मिलते दिखे। Vedanta aluminium deploy more electric forklifts to decarbonise mining fleet को लेकर के देखेंगे, ईटी ऑटो से ये न्यूज़ ट्रेंड होते हुए दिखा है। मेनली जो बड़ी न्यूज़ है वो क्या है, सेमीकंडक्टर यूनिट वेदांता के तरफ आते हुए दिखी है। डिलीवरी ऑलरेडी काफ़ी लंबे समय से काफ़ी बेहतर दिख रहा है और 40 टू 50 परसेंट के डिलीवरी काफ़ी बेहतर माने जाते हैं, और वही डिलीवरी अगर मोर देन 50 परसेंट हो तो वो काफ़ी शानदार नंबर दिखता है। यहाँ अगर टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो काफ़ी कंसोलिडेट फॉर्म में ही रहा है। पिछले इवन थ्री मंथ के रिटर्न को देखेंगे तो पॉजिटिव टू परसेंट का दिखेगा। इसके साथ ही आगे देखें तो इसके चार्ट के माध्यम से आप क्या देखेंगे, एक ट्रायंगल ट्रेंड बनते दिख रहा है और यहाँ ये इसी बीच में कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगेन एंड अगेन मैंने रिपीट करा है, 284 के लेवल को ध्यान पे रखेंगे। एक बार इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो बड़ी ट्रेंड भी इस स्टॉक में दिख सकता है। 284 के लेवल के ब्रेकआउट पर जो हमारा टारगेट आ रहा है 296, 320 और 340 प्लस तक के लेवल्स आ रहे हैं। लोअर साइड 264 के लेवल को ध्यान में रखेंगे, ये लेवल ब्रेंच नहीं होना चाहिए। अगर ये लेवल ब्रेकडाउन करता है तो फिर ट्रेंड जो है निगेटिव साइड में भी दिख सकता है।